जय माता दी दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे YouTube channel में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 28 अप्रैल 2021 के कुंभ राशि फल के बारे में। 28 अप्रैल का दिन कुंभ राशि के लोगों के लिए कैसा रहने वाला है? 28 अप्रैल बुधवार का दिन है और कृष्ण पक्ष की द्वितीय तिथि है। इस दिन विशाखा नक्षत्र रहेगा, शाम तक व्यतिपात नाम का योग बनेगा शाम तीन बजकर इक्यावन मिनट तक। उसके बाद वरियान नाम का योग बनेगा। चंद्रमा तुला राशि में रहेंगे सुबह ग्यारह बजकर छप्पन मिनट तक, उसके बाद वृश्चिक राशि में चले जाएंगे। सूर्य मेष राशि भरणी नक्षत्र में है। इस दिन दो बड़े ही शुभ योग बन रहे हैं जो कि सर्वार्थ सिद्धि योग और अमृत सिद्धि योग हैं। दोनों योग बहुत ही उत्तम योग माने जाते हैं। सर्वार्थ सिद्धि यानी कि सभी कार्यों में सफलता दिलाने वाला, सिद्ध करना कराने वाला। अमृत सिद्धि यानी कि आपके जो आप कार्य करते हैं उन कार्यों के द्वारा आपको रिजल्ट बहुत अच्छे देखने को मिलेंगे। तो ऐसे योग जब बनते हैं तो उनका क्या प्रभाव आपके लिए इस दिन होने वाला है, ये बुधवार का दिन आपके लिए कैसा रहने वाला है, चलिए जानते हैं। लेकिन उससे पहले आपसे छोटा सा निवेदन है, अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो नीचे जो लाल सब्सक्राइब का बटन है उसको आप दबा दें और जुड़ जाएं हमारे चैनल के साथ। यहाँ आपको समय-समय पर सभी जानकारियाँ मिलती रहेंगी। अब यहाँ देखिए चंद्रमा की जो स्थिति है वो वृश्चिक राशि में है। चंद्रमा तुला राशि से निकलकर दोपहर में ही वृश्चिक राशि में आ जाएंगे, यानी आपके दसवें भाव में चंद्रमा विराजमान है। अब यहाँ दसवें भाव में केतु भी विराजमान है। केतु कहीं ना कहीं थोड़ा स्वास्थ्य को प्रभावित करते हैं, स्वास्थ्य संबंधी कुछ परेशानियां देते हैं, लेकिन कर्म भाव में चंद्रमा की स्थिति काफ़ी अच्छी है। ये दिन आपके परिजनों के साथ आपके संबंध काफ़ी मधुर होने का दिन है। अपने रिश्तों को मधुर बनाने के लिए आप जो प्रयास किया है, आपने जो मेहनत की है, उसका रिजल्ट आपको मिलेगा। तो अपने प्रयास आप ऐसे ही जारी रखें। जीवन में जब भी कोई परेशानी हो तो आप उन सभी परेशानियों से बाहर निकल सकते हैं। आप अपने परिजनों के साथ और आपके परिजन आपके साथ हमेशा मदद के लिए तैयार रहते हैं। उनके साथ काफ़ी अच्छा टाइम स्पेंड कर पाएंगे आप। और करियर की दृष्टि से देखा जाए तो आप अपने कामकाज के सिलसिले में जो लोग नौकरी करते हैं उनके लिए काफ़ी व्यस्तता भरा दिन रह सकता है, काम का प्रेशर ज़्यादा रह सकता है। आप पाएंगे कि काम बहुत है, लेकिन आप फिर भी सभी कार्यों को पूरा करने की पूरी कोशिश करेंगे। आप काफ़ी चिड़चिड़ाहट मन में हो सकती है काम को लेकर, लेकिन अपने काम को समय से पूरा करके बाद में जो मन में संतुष्टि की भावना होगी वो काफ़ी अच्छी होगी। ध्यान रखें, आपका इससे फ़ायदा होना है तो परेशान नहीं होना है। बस इस बात को समझने की कोशिश करनी है कि पहले आप कार्य को पूरा करके किस चीज़ में अपना वक्त जो है वो बिताने वाले हैं, इससे आपको शांति मिलेगी। आप देखेंगे कि आपको अगर कुछ परेशानी है कामकाज के सिलसिले में तो अपने अधिकारियों से बात करेंगे। आपके अधिकारी आपसे आपकी मदद करने के लिए पूर्ण रूप से तैयार भी आपको दिखाई देंगे। व्यावसायिक क्षेत्र में कुछ नई नई बातें आपके सामने आ रही हैं तो आप इन सभी चीज़ों को देखकर थोड़ा सा सतर्क रहें, हर चीज़ के बारे में जानकारी लेते रहें। अगर आपने ऐसा किया है तो सचमुच आप एक बड़े ही अच्छे एम्प्लॉयर बन सकते हैं और काफ़ी महत्वपूर्ण आप डिसीजन ले सकते हैं। कुंभ राशि के लोगों के लिए ये समय कमाई बढ़ाने का कमाई बढ़ाने वाला समय है। कमाई आपकी खूब बढ़ने वाली है। आपके कामकाज में आपका मन भी लगेगा और अपने कामकाज को सही तरीके से आप कर भी पाएंगे। काम का दबाव हावी ना हो, इसके लिए आपको अतिरिक्त ऊर्जा का इस्तेमाल ज़रूर करना है। यानी काम का प्रेशर तो रहेगा, लेकिन आप उतनी ही अपनी एनर्जी को लगाने वाले हैं। राह में कैसी भी अड़चने हैं उन सभी अड़चनों को पार करने वाले हैं। देखिए, जिस तरह से मिर्च खाने में खाने को लजीज बनाती है, उसी तरह से थोड़ा सा दुख जो होता है वो हमारे जीवन में असली सुख की कीमत का पता लगाता है। तो अगर जीवन में कभी दुख आता है तो आपको उससे घबराना नहीं है, क्योंकि सुखी सुखी जीवन में जब दुख आ जाता है तब आपको पता चलता है कि जीवन में क्या क्या महत्वपूर्ण होता है। तो अगर ऐसी कुछ स्थितियां आपके लिए होती हैं तो उनसे बाहर निकलने का आपको हल ढूंढना है, किस तरह से उस चीज़ को आप सिचुएशन में लेकर आ सकते हैं, तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। कोई ऐसा वादा आपको नहीं करना है जो वादा आप निभा ना सकें, क्योंकि ऐसे वादों का कोई परिणाम नहीं होता। बाकी ये वादे लड़ाई कराने के लिए बहुत महत्वपूर्ण होते हैं और ख़ास तौर से जीवन साथी के साथ किसी ऐसे वादे को ना करें जो आप निभा ना सकें, वरना इस बात से आप दोनों में कुछ तू तू मैं मैं हो सकती है। लेकिन आप समझदारी दिखाएंगे और उनको शांत करने की कोशिश भी करेंगे। आपके साथ काम करने वाले, अगर आप पार्टनरशिप में काम कर, करते हैं तो आपके साथी आपके लिए काफ़ी मददगार साबित होंगे। आप बड़े अच्छे से अपने काम को संभाल पाएंगे, उस पर ध्यान दे पाएंगे। मन में कुछ शांति का भाव होगा अपने काम को लेकर और उसका फ़ायदा आपको पूरे दिन होगा, क्योंकि मन में जब संतुष्टि होती है तो आप अपने हर कार्य पर ध्यान देते हैं, हर कार्य को समय से पूरा करते हैं। कुछ लोगों के लिए आज जीवन साथी की तरफ से कुछ अच्छी बातें आपके जीवन में हो सकती हैं। अगर आपका जीवन साथी वर्किंग है तो उनकी तरफ से कुछ अच्छी बातें सुनने को मिल सकती हैं। सैलरी बढ़ सकती है, कुछ बोनस वगैरह मिल सकता है, या फिर अगर बिजनेस करते हैं तो वहाँ कुछ अच्छी खबर सुनने को मिल सकती है।
जो आपके पूरे दिन को बना देगी। तो ये स्थिति काफ़ी अच्छी है। और देखिए, जो हमने आपको दो योग बनाए, आप बताए हैं कि सर्वार्थ सिद्धि योग है और अमृत सिद्धि योग भी है। इन योगों का प्रभाव आपको कब मिलता है? इन योगों का प्रभाव आपको तब मिलता है जब आप मेहनत करते हैं, यानी आपकी मेहनत रंग ज़रूर लाती है, उस मेहनत का परिणाम आपको मिलता है। ऐसे ही बैठे बैठे किसी भी चीज़ का परिणाम प्राप्त नहीं होता है। तो बस आपको मेहनत करनी है, मेहनत दिखानी है और फिर देखें किस तरह से आप अपने कामों में आ, माहिर होते हैं, किस तरह से आप अपने सभी कार्यों को पूरा कर पाते हैं। आपको कुछ अच्छे अवसर भी सामने आ सकते हैं। सामाजिक स्तर पर देखा जाए तो आपका जो स्वभाव है वो अच्छा रहेगा, मान सम्मान अच्छा रहेगा, प्यार और रिश्तों के लिए आने वाला समय और भी अधिक शुभ है। शत्रु चाहे लाख कोशिश करे, आपके जो प्रतिद्वंदी हैं, आपके जो सपोर्ट में नहीं होते हैं, लाख कोशिश करने के बाद भी आपका कुछ नहीं बिगाड़ पाएंगे। ये स्थितियाँ काफ़ी अच्छी आपके लिए बनी हुई हैं। और इस राशि के कुछ लोगों को अपना खोया हुआ प्यार ज़रूर प्राप्त हो सकता है। यानी आप किसी लव रिलेशन में थे तो वहाँ से स्थितियाँ बड़ी अच्छी बनती हुई दिखाई दे रही हैं। एक बार फिर से आपको कोई पुराना प्रेमी आपसे टकरा सकता है, हो सकता है एक बार फिर से वो पुराना प्रेम संबंध आपका शुरू हो जाए। तो उसके लिए भी एक बड़ी ही जो जिन लोगों को आस थी उनके लिए तो एक काफ़ी न्यूज़ अच्छी होगी। अब आपके अगर हम स्वास्थ्य की बात करें इस दिन की, तो स्वास्थ्य संबंधी थोड़ी परेशानियां देखने को मिल सकती हैं। गर्दन में कुछ जिनको प्रॉब्लम है उनको कुछ परेशानी दिख सकती है, जिनको थायराइड है उनको कुछ परेशानी दिख सकती है। तो आपको खुद को स्वस्थ रखने के लिए व्यायाम और पौष्टिक आहार, इन दोनों चीज़ों की तरफ आपको ध्यान देना होगा, तभी आप खुद को स्वस्थ रख पाएंगे। तो इस तरफ ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान देने की कोशिश करें। बाकी प्रेम संबंध के मामले में अच्छा है और जो आपके नाना नानी, दादा दादी, इन सभी के साथ अच्छी बॉन्डिंग रहेगी। इन लोगों से इस दिन आपकी बातचीत भी हो सकती है, मीडिया के थ्रू या फ़ोन के थ्रू आप इनसे बात कर पाएंगे और करते रहना चाहिए। देखिए, इंसान के जाने के बाद हमें उसकी कीमत का पता चलता है, इसलिए अच्छा है कि आप उनके सामने उनको अपना प्रेम जाहिर करें। बाकी इस दिन का उपाय की बात करें तो आप बस केसर का तिलक लगाएं, इससे आपका पारिवारिक जीवन बहुत अच्छा रहेगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब कर लें, वीडियो को लाइक और शेयर करना ना भूलें।